Hello everyone, welcome to Smitas Food Magic. तो आज हम सीखने वाले हैं potato donuts. बहुत ही क्विकली, इजीली और सिंपल तरीके से आप इसे घर पे बना सकते हैं और बहुत ही डिलीशियस लगती है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इसकी recipe. तो उसके लिए यहाँ पे मैंने पैन में टू टेबलस्पून Oil लिया है। अब मैं इसमें ऐड करूँगी Red Chilli Powder two tablespoon, Garam masala one fourth teaspoon, salt as per your requirement आपके हिसाब से, और इसे हमें Oil में अच्छे से fry कर लेना है। अब हम इसमें ऐड करेंगे Boiled Potatoes. तो यहाँ पे मैंने तीन Boiled Potato लिए हैं, हम इसे ग्रेट करेंगे। और अब हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे मसाले में। तो ये जो प्रोसेस है आपको लो फ्लेम पे करनी है ताकि मसाला जल ना जाए। तो अभी मैंने मसाला जो है वो potato में मिक्स हो चुका है अच्छे से। अब मैं इसमें ऐड करूँगी Aamchur Powder दो टीस्पून, Coriander हरा धनिया, Socked Poha. तो पोहा जो है मैंने यहाँ पे सोक करके लिया हुआ है, वो हम ऐड कर रहे हैं। और अब हम इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। तो अभी हमारा मिक्सचर जो है वो रेडी हो चुका है। अब इसे ठंडा करने के लिए रख देना है और नेक्स्ट प्रोसेस हम स्टार्ट करेंगे। तो जिसके लिए यहाँ पे मैंने Cornflour लिया है four tablespoon, pepper powder one fourth teaspoon, salt one fourth teaspoon, और हम इसमें ऐड करेंगे Water. और एक पतला सा घोल बनाना है हमें Cornflour का, तो ऐसी कंसिस्टेंसी होनी चाहिए। अब हम बना रहे हैं डोनट। तो जिसके लिए मैंने हाथों पे Oil लगा लिया है। अब मैं एक छोटा बॉल बना लूँगी इस डो का और उसे प्रेस करना है। तो इस तरीके से आपको राउंड शेप देना है। अब मैं नोज़ल का बैक साइड यूज़ करके इसमें एक होल बना रही हूँ, तो ये डोनट का शेप ले लेगा अभी। अब डोनट जो है मैंने Maida में डिप किया हुआ है। अब हम इसे Cornflour के घोल में डिप करेंगे। अब हम इसे Breadcrumbs से कोट करेंगे। तो हमें अच्छे से कोट कर लेना है।
तो अब जो है मेरा डोनट रेडी हो चुका है। Breadcrumbs से मैंने अच्छे से कोट कर लिया है। यही प्रोसेस मैंने दूसरे डोनट्स के लिए फॉलो की। अब हम डोनट्स फ्राई करेंगे। तो ऑयल मैंने यहाँ पे हीट कर लिया हुआ है। इसमें मैं डोनट्स ऐड कर रही हूँ। तो डोनट्स जो है हमें अच्छे से गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई करने हैं। तो अभी हमारे डोनट्स जो है वो गोल्डन ब्राउन हो चुके हैं। तो मैं इसे ऑयल से निकाल रही हूँ। तो अब जो है मेरे सारे डोनट्स फ्राई होके रेडी है। अब हम स्टार्ट करते हैं इसकी सर्विंग, जिसके लिए यहाँ पे मैंने एक प्लेट ली है और इस तरीके से सीधे डोनट्स रख के मैं इसकी सर्विंग कर रही हूँ। ये साइड में हम थोड़े से अनियन ऐड करेंगे, हल्का सा Coriander, हरा धनिया हम ऐड कर रहे हैं यहाँ पे। तो अब जो हमारी डिश है वो रेडी हो चुकी है और इस तरीके से मैंने यहाँ पे सर्विंग की हुई है। तो ये recipe ज़रूर ट्राई कीजिए और हमें बताइए आपको कैसी लगी। Thank you so much for watching this video. Please like, share and subscribe to Smitas Food Magic.